नमस्कार दोस्तों नहीं जाब चानल में आप सभी कास वागत है Let's Learn Together पिछले वीडियों हमने देखा कि formwork क्या है तो कभी-कभी बहुत लोगों का सवाल रहता है कि formwork और shattering में क्या difference है shattering, centring में क्या difference है staging, scaffolding में क्या difference है difference between formwork, shattering, centring, staging and scaffolding सबसे पहले है formwork Formwork क्या है? Formwork एक temporary structure या पर एक mode है जो concrete pour करने के लिए यूज़ करते है इसके लिए यूज़ करते हैं तब तक concrete को उसके अपनी strength आ सके तब तक वो concrete को support कर सकता है और इसके साथ ही उसका main job यह रहता है Formwork का, कि वो concrete को control कर सके और उसके साथ ही support कर सके जब तक कि उसकी required strength concrete को आ सके तब तक यह उसको support करता है अभी formwork, यह formwork कितना time तक रखना है बलब concrete pour करने के बाद में कितना time के बाद हम उसको remove कर सकते है उसके भी कुछ guidelines है इसमें अभी हम देखेंगे इसमें आप देख सकते है description of structural member और minimum time period इसमें भी देखेंगे walls, columns, vertical sides of beams इसको 16 to 24 hours में हम निकाल सकते हैं बलब formwork को निकाल सकते हैं इसमें slab slab में कैसे props को अंदर नीचे रखना है उसके बाद तीन दिन के बाद आप formwork निकाल सकते हैं beam soffits beam soffit का प्योई है props को रखना है और बाकी formwork साथ दिन में अप निकाल सकते हैं अभी removal of props to formwork ये formwork निकालने बाद props का अप निकालना है अगर साड़े चार मेटर तक का span है तो ये साथ दिन के बाद निकालता है और ये साथ चार मेतर के उपर span है तो ये चौदा दिन तक रुपना पड़ता है और चौदा दिन के बाद प्राप्स निकालना है remove of props to beams and arches अगर चे मेटर तक का span है तो चाऊदा दिन के बाद निकालना है और ये Span अगर चे मेटर के उपर है तो 21 दिन के बाद वो निकालना पड़ते हैं इसमें एक देखेंगे कि यह जो टाइम आप रिमर और फार्मक है यह और्डिनरी पोर्ट लैंड सेमेट जब कॉंकर्ट में यूज करते हैं उसके लिए मेंशन किया हूँ है दूसरे ड़क का सिमेट अब यूज किया तो यह चेंज हो सकता है फार्मवर कम्वें रोल है कि वो सारे टाइप के लोड जैसे नया न्यू कॉंकरेट है कांस्ट्रेक्शन माटेरियल्स है, एकुप्मेंट है, वर्कर्स है, विरियस विंड है यह सबको विट्स्टैंड कर सकें और कॉंकरेट को स्ट्रेंट आने तक उसको सपोर्ट करें अभी हम बात करेंगे शट्रिंग की शट्रिंग की शट्रिंग, शट्रिंग है फार्मवर का एक टाइप है वह जिसको हम डेरी उटी आप फार्मवर भी बोलते है और शट्रिंग मतलब वर्टिकल टेंपलरी अरेंज्मेंट जो भी बनाते हैं जैसे कॉलम्स हो गया उसके जो पॉर करते हैं उसको सपोर्ट के लिए करते हैं इसमें आप सकेश में लेख सकते है इस शट्रिंग का यह पर हम दूसरी इसमें बहुनेंगे तो फॉर्टिकल अरेंबेंट उसको भी हम शट्रिंग बोलते हैं टेकनिकल पॉइंट पर उसे सब देखा जाएं तो कॉलम्स फुटिंग रिटेंग वाल का जो फॉर्मवर का उसको हम शट्रिंग बोलते हैं अब हम बात करेंगे इसमें सेंट्रिंग की इसमें इसमें आप सकेश में देख सकता है यह वरिजन्टर मेंबर को सप्राइप स्टिंग इसको अने सेंट्रिंग होता है अर इसको टेकनिकल प KN क हिसाफ से वहाँ जातो हो फलोर बीम Z एन अड है इन ऐर फलोर बीम आफ स्लाप 22 SP Aa उसको सेंट्रीगmost system सकाथ स्टेजिंग is a temporary member भी फलोर इम के लिए इजा जाता hai इसको इस साइड में सकेज में देख सकते हैं, इस support के लिए यूज किया हुए है, इस staging कहा है इस staging कहते हैं, props, jacks, edge frame, cup lock sustain, wooden bellies, इसे अलग-अलग materials सी है staging करते हैं, इसमें आप sketch देखेंगे तो आपको पता जाएगा कि जो बी फार्म वक हम करते हैं उसका एक स्ट्रक्चरल मेंबर्ण करने के लिए यह रोकरस को काम करने के लिए एक फ्लाटफॉम की जरूरत होती है वह फ्लाटफॉर्म बनाने के लिए यह पुरा पाइप सेश्टीम ऐसा जो बनाते हैं उसका हम स्काफ़र्डिंग होते हैं यह मूवेबिल रहता है या फिक्सल भी रहता है जैसे की रिक्वार्मेंट है इन शॉट जो वरकर्स है उसका प्लाटफर्म के लिए बीडिंग के आरांड जो भी काम करना उसका वरकर्स के लिए प्लाटफर्म बना थे उसका फॉर्मॉक बोल दे जा दर भी प्लास्टरिंग, ब्रिक वार, एंटीम, यह सब इसकेफ़र्डिंगा यूज करते हैं इसकेश में अदेख सा अधि scheint करते हैं अभी हैं साथिने जने लिए फॉर्मॉक है नंगिंगा लिए फोर्मर के इन टेंपरेट लिम ला अभी मॉल्ड है, ब्रिक्डीम आगे सेंटरिंग में भी वश्का परंदेट का वीडिंग की सब् fanNow रेंग अब ह nessa की अवरत वासंद्र है वा मझा में वर्टीकल मिम्बर विते लिए को काव ब्लाटफॉर्मम बनाipocaay को फ्या लिया विकल комментарik कि स्टेजिंग के लिए के लिए को सपोर्ट करते आरो स्aser frames लेकिर शिया किभा में बने के लिए वाधार मिल कॉस्तारुटि Casey 17 प्लाटफॉर्मम है तो दोस्तों हमने देखा formwork, shattering, centring, staging और straffording क्या है और इसमें क्या-क्या differences है लेकिन practically जब इलेबर contractor और फिर shattering contractor रहा है वो centring contractor ले बोलते हैं वो formwork, shattering, centring एक ही समझते हैं या फिर shattering, centring एक ही समझते हैं लेकिन एक्षियल में जो differences है वो हमने इस video में discuss किया आपको ये video कैसा लगा आप जरूर कमेंट कीजिए अगर पैदी बार में आप चानल देख रहें तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साइड़ गा बेन एक प्वेस केजिए ताके मेरो आन्यवालनी सारी वीडियोस को नोटिप्रिकेशन आपको मिल सके धन्यवाल